दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। अगर आपका फुटवियर का बिजनेस है और आपके बिजनेस में सेल को आप डबल करना चाहते हैं, अपने प्रॉफिट को डबल करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि बिना पैसा खर्च किए कैसे मैं ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को इंगेज करूं, अपने पास में लेके आऊं, तो दोस्तों ये वीडियो है आपके लिए। इससे पहले मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई, गांव में कैसे बिजनेस को बड़ा करें, ज्वेलरी का बिजनेस कैसे करें और उसके साथ में जिम का बिजनेस को कैसे बड़ा करना है, सैलून का बिजनेस है, मेडिकल स्टोर का बिजनेस। अगर आपका भी कोई बिजनेस और आप चाहते हैं कि स्पेशल आपके लिए हम वीडियो बनाएं तो ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताना। तो हमारी पहली स्ट्रैटेजी है गोरिल्ला मार्केटिंग या फिर वायरल मार्केटिंग भी हम इसको बोल सकते हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपनी शोरूम को या छोटी सी दुकान है उसको भी हम वायरल करेंगे। यहाँ पे कैसे करेंगे ये समझिए आप मेरे साथ। अभी हम क्या करेंगे, जो भी आप बेचते हैं सामान, यानी कि फुटवेयर में चाहे वो चप्पल हो, जूता हो, सैंडल हो, एनीथिंग हो, उसको आपने क्या करना है, अपनी दुकान के बाहर एक बहुत बड़े साइज़ में उसको रख देना या हैंग कर देना है उसको, या फिर आप बाहर शूज़ की शेप में या स्लीपर्स की शेप में कोई आ, सोफ़ा लगा सकते हैं, आप चेयर बना सकते हैं बैठने के लिए, जहाँ पे कोई भी आता जाता वहाँ बैठे और देखिए यार बहुत यूनिक चीज़ है, और वहाँ पे फ़ोटो भी क्लिक कराए। ये सुनने में शायद लग रहा है बहुत नई चीज़ है, लेकिन यही तो है प्रीमियम पावरफुल स्ट्रैटेजीज जो कि बड़ी बड़ी कंपनीज इस्तेमाल करती है। अच्छा, इसमें आप और क्या कर सकते हैं, अपनी जहाँ पे आपका शोरूम है या आपकी दुकान है उसके आगे आप पेंटिंग बना सकते हैं, बहुत बड़ी शूज़ की पेंटिंग बना सकते हैं, थ्री डी पेंटिंग बना सकते हैं। तो जो भी वहाँ से आएगा जाएगा ऑटोमेटिकली वहाँ पे फ़ोटो क्लिक करेगा, आपका ब्रांड का लोगो लगा होगा, लोग आपको देखेंगे और ऑटोमेटिकली आप वायरल हो जाएंगे। और ये भी हो सकता है कि वहाँ के लोकल न्यूज़ चैनल वाले भी आपके दुकान की इस अलग स्ट्रैटेजी को कवर करके ऑटोमेटिकली वो भी आपको वायरल कर देंगे और पैसा भी कोई खर्च नहीं होगा आपका इसमें। अगली हमारी स्ट्रैटेजी है give new life to all data. ये क्या है समझिए इसको, यानी कि जितने भी आपके पास कस्टमर दुकान पे आते हैं, मान लीजिए कि आपका वॉक इन अच्छे से हो गया, आपने मार्केटिंग किया और वॉक इन हो गया, लेकिन वॉक इन होने के बाद भी सेल नहीं हो रही आपकी दुकान पे, कस्टमर आता है और देख के चला जाता है, सेल नहीं हो रही है, ये प्रॉब्लम है आपके बिजनेस में, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना। अब आपको क्या करना है, बहुत आसान काम है, बहुत आसान। ये वो स्ट्रैटेजी जिसके बाद में आपका कस्टमर सिर्फ आपकी दुकान पे आएगा, कहीं नहीं जाएगा आपको छोड़ के। आपको कस्टमर का पूरा डाटा मेंटेन करना है। कस्टमर जब आपकी शॉप पे आता है उसको एक ना विजिटर बुक आती है, बिल्कुल नॉर्मल होती है, आप उसको फिल कराओ उससे। विजिटर बुक में उसका नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर लिखवा लीजिए, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, वो क्या लेने आया था, मुझे किस कलर का शूज़ चाहिए, उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, हर चीज़ को लिख लीजिए। अब मान लीजिए वो आपकी दुकान पर आया और उसको वो चीज़ नहीं मिली वहाँ पर, तो आप बोलिए सर आप बिल्कुल टेंशन ना लो, आप आराम से घर जाओ, हम आपको बहुत बड़ा कलेक्शन भेजेंगे व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, या आप यहाँ बैठ के भी देख सकते हैं। आप उस कस्टमर को बहुत सारे डिज़ाइन ऑलरेडी आप बना के रखिए अपने पास में, एक कैटलॉग बना के रखिए। आपको बहुत बड़ा स्टॉक रखने की ज़रूरत नहीं है। कस्टमर को सर हम आपके लिए ना स्पेशल अगेंस्ट ऑर्डर मंगा के देंगे ये, और कस्टमर को घर भेज दीजिए। और जब भी जब वो कस्टमर आपके साथ में टच में रहेगा व्हाट्सएप के ऊपर, आपके ब्रॉडकास्ट लिस्ट के अंदर और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म की मदद से, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से, वहाँ पे आप उसको टच करते रहेंगे, उसको डिफरेंट डिफरेंट शूज़ के डिज़ाइन भेजते रहेंगे। हर दिन कोई नया प्रोडक्ट आया तो वो भी उसको भेजते रहेंगे। तो एक बार तो वो आपसे परचेज करेगा, लेकिन वो कस्टमर लाइफ टाइम के लिए आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा। उसको पता रहेगा यार उस दुकान के ऊपर अब ये नया प्रोडक्ट आया, चलो फटाफट से जाके परचेज करके लाते हैं वहाँ। अगर आप, आप ये चाहते हैं कि सर हम कैसे अपने सभी कस्टमर को टच बेस बना के रखेंगे, सोशल मीडिया का कैसे इस्तेमाल करेंगे, ये ब्रॉडकास्ट लिस्ट वगैरह कैसे मेंटेन करेंगे कस्टमर डिटेल वाइज, तो बिल्कुल टेंशन ना लो। आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हमने पूरी चेकलिस्ट बना के रखी है, एक्सेल शीट बना के रखी है कि डाटा को कैसे मेंटेन करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, अभी के अभी जाके वहाँ पे अपनी डिटेल डालिए, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो पूरी एक्सेल शीट और साथ में चेकलिस्ट भेज देंगे मेल पे। हमारी थर्ड स्ट्रेटेजी है गिव इंपॉर्टेंस टू डिस्प्ले। इसके अंदर आपको क्या करना है, जो भी आपके किड्स सेक्शन है, आपके स्पेशल आपने यंग बच्चों के लिए सेक्शन बना रखे हैं, तो आपको उनका जो एरिया है जहाँ वो बैठेंगे उसको भी ना उसी तरीके से डिज़ाइन करना है। थीम बेस आपको डिज़ाइन करना है। किड्स बच्चों के लिए अलग तरीके से डिज़ाइन करना है कि बच्चे वहाँ पे आए तो इंगेज हो जाए वहाँ पे। तो उससे क्या होगा कि कस्टमर जब आएगा तो उसको ना एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। अब आप सोचेंगे सर इसमें तो हमारे पैसे बहुत ज़्यादा लग जाएंगे, नहीं लगेंगे, बिल्कुल नहीं लगेंगे। छोटी सी दुकान होगी तो भी उतना ही पैसा आपका लगेगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एक नॉमिनल चार्जेस पे आप डिस्प्ले बहुत क्रिएटिव बना सकते हैं। इंटीरियर डिज़ाइन आप गूगल से देख के कोई भी कर सकते हैं। ये आपको बहुत हेल्प करेगा, आपके कस्टमर को हमेशा आपके बारे में याद दिलाता रहेगा कि मैं वहाँ पर गया था और मेरे को इतना अच्छा वहाँ पर डिस्प्ले मिला था देखने को। इसी तरीके से आप औरतों के लिए अलग सेक्शन बना सकते हैं, बुज़ुर्गों के लिए अलग सेक्शन बना सकते हैं, बिल्कुल थीम बेस कि जब वहाँ बैठेंगे वो तो उनको हमेशा आपका ब्रांड याद रहे और रिटेन रहे आपके साथ। अगली स्ट्रेटेजी है हमारी डोंट वेस्ट कस्टमर टाइम. यहाँ पे आपको कस्टमर का एक सेकंड भी ख़राब नहीं होने देना। आपको ध्यान रखना कि कस्टमर जब आपकी दुकान में आए, बहुत सारे दुकानदार क्या करते हैं कि हमेशा जो लेंथ मेज़र करने के लिए इक्विपमेंट रखा होता है वो नहीं रखते हैं और जूते को ना पहना पहना के देखते हैं बार बार कि सेट हो रहा है कि नहीं हो रहा, फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा। लेकिन आपको बिल्कुल गलती नहीं करनी, हमेशा पहले साइज़ मेज़र करना है, उसके बाद में एग्जैक्ट साइज़ का उनको आपको शूज़, सैंडल, चप्पल जो भी है, औरतों के हैं, बुज़ुर्गों के हैं, वो आपको उनको ला के देने हैं और कस्टमर का एक एक सेकंड आपको बचाना है। ये छोटी छोटी चीज़ें आपको अपने कंपटीशन से बाहर निकालेगी और आपके कस्टमर को एक फीलिंग दिलाएगी वाओ वाली। अगली हमारी पावरफुल स्ट्रेटेजी है सोशल मीडिया की। आपको सोशल मीडिया को बहुत अलग तरीके से इस्तेमाल करना है। आप देखेंगे कि कोई भी इस तरह के फुटवेयर वाले सोशल मीडिया को इस्तेमाल नहीं कर रहे। आपको क्या करना है, जब भी कोई परचेज करता है आपसे सामान, कुछ भी एक्स वाई जेड आपकी फुटवेयर शॉप से, आपको हमेशा हमेशा उसको इतना इंपॉर्टेंस फील कराना है कि सर देखिए आप हमारी दुकान पे आए, ये हमारा सौभाग्य है, आपने हमें इतने सारे दुकानदार में से हमें सेलेक्ट किया, और उसके साथ में एक आपको एक, एक, एक डिस्प्ले बनाना है जहाँ पे आप सिर्फ फ़ोटो क्लिक करेंगे उस कस्टमर को वो बैग देते हुए, और जहाँ पे जिससे यानी कि उस शूज़, चप्पल, जूता जो भी आप उसको दे रहे हैं, साथ में उस फोटो को आप अपलोड करेंगे अपने सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम हो गया आपका, फेसबुक हो गया, एक्स वाई जेड, लिंक्डइन हो गया, वहाँ पे, और अपने कस्टमर को ज़रूर उसमें टैग करेंगे, अपने कस्टमर को इंपॉर्टेंस फील कराएंगे और अपने कस्टमर को भी आप अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाएंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। आप क्या बिजनेस करना चाहते हैं या आपके बिजनेस में कोई भी प्रॉब्लम है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं मुझसे पर्सनली वन टू वन बातचीत करना और इससे भी ज़्यादा पावरफुल स्ट्रैटेजीज बिजनेस की सीखना चाहते हैं तो अभी हमारे दिए गए नंबर पे बात करें हमारी टीम से और उनसे पूछिए कि सर मेरा ये बिजनेस है, मैम मेरा ये बिजनेस है, मैं इसको बड़ा करना चाहता हूँ, डेवलप करना चाहता हूँ, बताइए आप मेरी कैसे मदद कर सकते हैं मेरे बिजनेस को बड़ा करने में। वीडियो को लाइक जरूर करके बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बाकी सभी दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा जो बिजनेस कर रहे हैं या बिजनेस करना चाहते हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।